तूट गई विकास की डोर, चलो फिर चले कॉंग्रेस की ओर देश की राजधानी दिल्ली और दिल्ली का विश्वास नगर विधान सभग शेत्र विश्वास नगर विधान सभग का जिक्र हो, और यहां के युवा और कर्मट जुझहारूनेता नसीब सिंग का नाम न हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है ऐसा नहीं है कि नसीब सिंग का नाम महज विश्वास नगर तक सीमित है दिल्ली के राजनेतिक गल्यारों में नसीब सिंग एक जाना पहचाना नाम है इलाके का विकास कर नसीब सिंग जी ने जो शोहरत हासिल की है वो दिल्ली में मिसाल कायम करने वाली है उसी का नतीजा है कि विश्वास नगर के लोग अपने चहेते नेता को दिल से पसंद करते हैं और पसंद करे भी क्यों ना दरसल हर किसी के दुख सुख में शरीक होने वाले इलाके के विकास के लिए लोगों के कंधे से कंधा मिला कर चलना नसीप सिंग जी की नियती जो बन गई है गाओं गाजी पर में नसीप सिंग ने बहुत कुछ किया है पक्की सड़क, नालिया, गंगा जी का पानी, इस्कूल खोड़ना, दो बरायत घर बनाना, बिजली की सुब्दा, टेलिफॉन की सुब्दा, बहुत ही कुछ की बैंकों का साहरा, बैंक खाते खुलवाए सब, य नसीप सिंगी देन है, चाहे अमीर हो या गरीब, बड़ा हो या छोटा, सब के हर दिल अजीज हैं नसीप सिंग, विश्वास नगर विधान सभा का चप्पा चप्पा, इलागे की विकास गाथा खुद बखुद बयां कर रही है, ये निर्मानिस्थल आईपी एक्स्टें मेट्रो इस्टेशन का है, ये कम लोगों को ही पता होगा कि मेट्रो की ये लाइन बाहर से निकलने वाली थी, लेकिन नसीप सिंग जी के संघर्ष का नतीजा है कि ये लाइन अब आईपी एक्स्टेंशन के बीच से निकल रही है, जो इलाके के लिए सौगात है, इसके अल नसीप सिंग जी की देन है. मिल नहीं रहे हैं, कारण कि यहां की जो डिवलेमेंट जो है साउथ दिल्ली से भी बैटर हो गई है. पहले मेट्रो यहां पे आने का कोई प्रोग्राम नहीं था, डू टू एफर्ट्स आफ आफ अवर MLA नसीप सिंग, इस मेट्रो हैज बाट है, और यहां पे सारे IP एक्स इस्टेंशन को चारो तरफ से घुमा के और इतना एक्सपेक्टिड लाब है कि लोगों को कहीं भी जाना होगा तो मेट्रो से वो जा सकते हैं. जब भी हम नसीप सिंग के पास किसी काम को लेके जाते हैं, उसका प्रोपर रिस्पॉंस मिलता है और उसको हम देखते हैं कि कि दिकत नहीं होती, किसी के दुख में, सुख में उनको बुलाया जाता है तो वो आके उनके शरीख होते हैं। उत्रा बनाए रखने को प्राथ मिक्ता भी देते हैं। उसका जीता जाकता उदाहरन है, इलाके से गुजरने वाली शानदार सडकें जो विकास की बानगी तो हैं, लेकिन जगह जगह फैली हर्याली भी लोगों का ध्यान अपनी और आकरशित करती है। शानदार फर्राटा भरने के लिए चमचमाती सडकें तो लोगों की सुरक्षा का भी खयाल रखा गया है। मधुविहार और लक्ष्मी नगर जाने वाली सडक पर हैवी ट्राफिक को देखते हुए सुरक्षित फुटोवर ब्रीज का भी निर्मान कराया गया है। इसके अलावा नसीब सिंग जी ने अपनी पंद्रह वर्ष की विधाय की काल में पूरे विधान सभख शेत्र में दर्जन भर से ज्यादा अंडर ब्रीजों का निर्मान कराया है। जिससे इलाके में आवगमन काफी सुगम और आसान हो गया है। दिल्ली में बेतहाशा बढ़ रही आबादी के बावजूद विश्वास नगर विधान सभख में चमचमाती गलियां, मुहले, साफ सुत्री सडकें और हरा भरा सडक का किनारा हर किसी को आकरशित करता है। इलाके में सुबर स्पेशलिटी हॉस्पिटल और कई सरकारी इमारतें जहां सैकड़ों की तादाद में सरकारी दफ्तर हैं। ये भी देन है नसीब सिंग जी की। ये निर्बान कारे और मजबूत चमचमाती इमारतों को देखकर आसानी से अंदाजा लगाया जा सकता है। कि निर्बान कारे में गुणवत्ता से किसी तरह का समझहोता नहीं किया गया है। ताकि जनता की गाड़ी कमाई से हुए विकास कारे का समुचित उपयोग किया जा सके। शीरी निसीव सिंग हमारे पिछले 15 साल हमारे पहमेले रहे हैं। उन्होंने इस एरिये में बहुत ड्वेल्मन्ट का काम किया है। हमारी एरिये में ग्रीनी बिटकुर नहीं थी। उन्होंने इस एरिये में ग्रीनी बहुत बनाई है। बाट पेर लोगाए हैं और 2007 में इस ग्रीन रीव को देखा दिली गॉर्बन ने इस एरिये को एक रार रवेगा फस्ट प्राइज दिया था इस एरिये में इतनी ग्रीन रीव है कहीं और होगी नहीं और हमारे इंटर सैटी स्पोर्ट्स होते हैं जिसमें इस्टीव सिंग का बहुत ही योगदान रहा है और सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी बलाओ जिस समय भी बलाओ कोई भी बलाए उन्होंने कभी मना ने किया समय में पहुंचते हैं और दूसरी बात सुसाइटियों में उन्होंने बच्चों के लिए जूले लोगाए हर सुसाइटी में सबसे बड़ी बात है कि कोई कभी किसी काम को किसी को नहीं मना नहीं किया और आई विख्ष और सक्षाइब कमिंग लाक्ष नसीब सिंग जी की पंद्रह वर्षों की विधायकी में इलाके में एक तो विकास की बैयार चली तो दूसरी ओर हर उम्र के लोगों का भी खयाल रखा गया मसलन युवाओं के लिए आधुनिक संसाधनों से सुसचित यमुना स्पोर्ट्स ग्राउंड का निर्मान कराया गया जहां बच्चे और युवा स्पोर्ट्स में अपना करियर बना सकते हैं इलाके के लोगों को सेहत मंद बनाए रखने के लिए आईपी एक्स्टेंशन सहित पूरे विधान सभख शेत्र में कई डिस्पेंसरी का निर्मान कराया गया है जहां आधुनिक मशीनों से लेकर सभी सुविधाओं से लैस लैब हैं जोसमें लोग अपना उपचार कराते हैं एलोपैथी डिस्पेंसरी के साथ आईपी एक्स्टेंशन में ही साई बाबा मंदिर के पास होमियोपैथी डिस्पेंसरी का भी निर्मान कराया गया है सामाजिक बैठकों के अलावा सामुहिक कारेओं के लिए आईपी एक्स्टेंशन सहित दूसरे वार्डों में सामुदाइक भावन का निर्मान कराया चमचमाता कम्यूनिटी हॉल नसीब सिंग जीक के विकास की गाथा गा रहा है एक जमाना था जब लोग बिजली की किल्लत से परिशान रहते थे लेकिन जब से इस नसीब सिंग जीक को इलाके के लोगों ने विकास की कमान सौपी है तब से इलाके की बिजली के समस्या भी खत्म हो गई है पुराने ट्रांसफार्मरों को हटा कर नए एच्टी ट्रांसफार्मर लगवाए गए पटपरगंज इंडस्ट्रिल एरिया, नियू संजय अमर कॉलोनी, हसनपूर, आईपी एक्स्टेंशन, गाजिपूर, सीवीडी ग्राउंड, सूरजमल विहार, सैनी एंकलेब सहित, प्रीत विहार और गगण विहार में पावर ग्रिड और सब इस्टेशनों का निर्मान कराया, जिससे बिजली की समस्या पूरी तरह से खत्म हो गई है नसीब सिंग जी की दूरगामी सोच का ही नतीजा है, कि इलाके के विकास के साथ साथ, देश के भविश, युवाओं को शिक्षित करने पर भी खासा जोर दिया गया है, इलाके के बच्चे इस शिक्षा से बंचितना रहें, इसके लिए पटपड गंज में मल्टी स्टोरी सर्वोदय माध्यमिक विद्याले का निर्मान कराया, जहां आज हजारों लड़के लड़कियां शिक्षा ग्रहन कर रहें हैं, कड़कर डूमा में डाइट सेंटर के स्थापना कराई, आनन विहार अंतर राजिय बसड़ा भी नसीब सिंग जी की हिदेन है, जहां से दिल्ल आके को गुलजार किया, तो छोटे बड़े व्यापारियों के लिए भी काफी काम किया है, गाजीपूर में फल, सबजीमंडी और मुर्गा मंडी का निर्मान नसीब सिंग जी ने कराया, दिल्ली की सबसे घनिया अबादी वाले एरिया, गाजीपूर में फोर लेन सड़क क का निर्मान कराया, जो मामूली बात नहीं है, ये भी युवानेता नसीब सिंग जी की आधुनिक सोच का नतीजा है, जो आज पूरा इलाका चमचमा रहा है। जिसकी लोग दिल से तारीफ करते हैं। लगबग 408 लोगों को विकलांग पेंशन हम लोगों ने लगाई। उसी तरह से अनसीरी भी हमने 3054 अनसीरी के लोगों को फायदा पहुचाया। लाडली योजना से जो हमारी बेटियों को फायदा होता था वो भी आज इन्होंने बंद कर दिये। लगबग 7166 लाडली योजना हम लोगों ने लगवाई थी। उसी तरह से आज हम इन पैंशने पर भी काम करना चाहते हैं। जो 1500 पेंचन थी उसको हम 3000 करना चाहते हैं जिन लोगों को 1000 पेंचन मिलती थी उनको हम 2000 करना चाहते हैं भाणए मुख्यों यह सकिनर हमारी की तो उनको लाब क मदे सकें अब धिजरे उनकी पेंचन को डूगना करें गए इस्कूल खुलवाने में लगबग पांच इस्कूल हमने नए खुलवाए और सत्रा की बिल्डिंगें हमने बनवाई ग्यारा अनौत्राइज कॉलनियां पास करवाई नौ समुदाय भवन नए बनाए दस चौपाले बनाए फिरी गैस के चूले गरीबों को हमने जो मिट्टी के तेल लिया करते थे उनको गैस में कनवर्ट कराया उसी तरह से हमारा जितना भी विहार का एरिया है अपरूड एरिया है मदुबन से लेके प्रीत विहार, आनन विहार, विवेक विहार तक सब जगा पर हम लोगों ने गैस के कनेक्शन्स दिये आईपी एक्शेंचन में भी अगर दिल्ली में सबसे पहले गैस के कनेक्शन की शुरुवात की गई तो हमने आईपी एक्शेंचन और अपने विहारों में शुरू की इसका हम विस्तार भी करना चाहते हैं कि आने वाले समय में हम इन connections को विश्वास नगर में और जो अनाथ्राइज रेगुलाइज कॉलनिया हैं और जो विलिज हैं हम ये gas के connection जिससे की cylinder से चुटकारा मिलेगा उस तरह से आगे का पूरा का पूरा area हमारा उसमें हम convert कराना चाहते हैं महिला सुरक्षा को लेकर बड़ी चिंता जताती रही भारती जंता पार्टी ने भी पिछले चुनाओं में महिला सुरक्षा को मुद्दा बनाया लेकिन इस पिछले एक साल में ना तो भारती जंता पार्टी ने कुछ कहा और ना ही केजरिवाल जी ने कुछ कहा कि महिलाओं क सुरक्षा को क्या इंतजाम किये जाए यहां रेप होते रहे छेडखानियां होती रही और 2013 के मुकाबले 2014 को क्राइम एकदम से डबल हो गया अब आप ही सोचिए कि इन लोगों ने जितना दावे किये थे उस पर ये लोग काम नहीं कर पाए आने वाले समय में हमारा होगा तो वो हमारा महिलाओं की सुरक्षा को लेकर लॉयन ओडर को लेकर होगा और उसके बाद बिजली और पानी का काम हम प्रियोर्टी पे रखेंगे जहां तक भारते जनता पार्टी के लोगों का सवाल है कि वो राजनीती में नए हैं उसी तरह से आम आदमी पार्टी के भी जो उम्मीद्वार है वो वसंद्रा गाज़ेबाद में रहते हैं उन्हें कोई लेना देना नहीं है इस सेतर की समझ्चाओं से भारते जनता पार्टी के उमीद्वार भी सिविल नाइन में रहते हैं सिरफ चुनाव रणने के लिए किराय पर यहां मकान लिये हुए हैं मैं अभी अधूरे हैं उन अधूरे मकसदों को हम पूरा करना चाहते हैं जैसे भीकंसिंग काप ना था हमने वह ही पास कई उस पार्क और रोक दिया गया और अज फो को गृुट इस है दिया गया मैं आप लोगों के सामने ये वादा करना चाहता हूं कि हम उसको पार्क बनवाएंगे जिस तरह से जो पार्कों में कमिया है सूरजवल पार्क का हमने डीडिये से मेंबर रहते हुए उसको मौडरन पार्क बनाने का एक बीड़ा उठाया था और लगभग उसमें 50 से 60 करोड रुपे खर्च कर उसको एक अच्छा पार्क बनाने का परपोजल पास कराया था जो अभी तक उस पर कुछ काम शुरू हुआ है और कुछ काम आगे नहीं बढ़ पाया है बहुत सारी चीजें हैं अभी जिनकी कमी हमारे छेतर में है वाइफाई को भी हम फ्री में लोगों तक पहुचानी की बात कर रहे हैं और उसका भी हम हमारे उपर पूरा दाइत तो रहेगा कि हम जो नौजवान हैं जो इंटरनेट का इस्तेमाल करते हैं उनको वाइफाई फ्री मिले इसका इंतजाम भी हम लोग अपने आप से सरकार के दौरा कराया जाएगा मैं नसीब सिंग विश्वास नगर विधान सभा छेतर से आपका उमीदवार हूँ और पिछले पंद्रे वर्सों में मैं आपके साथ कंदे से कंदा मिला कर काम करता रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि इन चुनाओं में आप मुझे अपना आशिरवाद और वोट हाथ के निशान का बटन दबा कर मुझे अपना समर्थन और आशिरवाद दें धन्यवाद जैहिन इलाके में सुरक्षा के पुखता इंतजाम के साथ महला सुरक्षा पर विशेश जोर दिया जाएगा मार्केट, सोसाइटी और कॉलोनियों को सीसी टीवी की निगरानी में रखने का इरादा है आपके सहयोग से पानी और बिजली के दरों को सस्ता कराने की प्राच्मिक्ता दी जाएगी इलाके के निजी अस्पतालों में बुजर्गों के लिए OPD वा सस्ती दरों में टेस्ट सुविधा मुहिया कराना सभी अपार्टमेंट, मार्केट और कॉलोनियों में डस्ट बिन के सुविधा मुहिया कराना पहली प्राच्मिक्ता होगी ताके इलाके को साफ सुत्रा रखा जा सके नगर निगमो दिल्ली सरकार में ठेकेदारी प्रथा को खत्म करके आइस्थाई कर्मचारियों को इस्थाई कराने को प्राच्मिक्ता राशन कार्ड, वोटर आईडी और आधार कार्ड के लिए एकल खिड़की का इंतिजाम पार्क, स्ट्रिट लाइड और सीवर लाइनों के साथ फुटपाथ के सौंधरी करन का काम कराने का इरादा है सीवर के पुरानी लाइनों को बदलवाने के साथ पाइप लाइन में सुधार कराने को प्राथ मिक्ता दी जाएगी इलाके में बिजली के समुचित व्यवस्था कराना बीपील परिवारों को सस्ते दामों पर मिलने वाले राशन के तादाद बढ़ाने को प्राथ मिक्ता दी जाएगी रिद्धा वस्था पेंशन के लिए पात्र लोगों की पहचान कर उन्हें सुविधाएं प्रदान कराना साथ फरवरी को दिल्ली के विकास के लिए हाथ के निशान पर मोहर लगाए लेलोग प्रवरी के लाएगी